भारत माता की वन दे इनकलाब जैजवान कबरधा नगरी के करांतिकारी लोगों को इतनी भारी संख्या में देखकर बहुत खुशी हुई आप सबका बहुत बहुत अभार और सवागत है आप घर से निकले आप मकानों से निकले दुकानों से बाहर निकले यह करांति का संकेत होता है यही करांति हमने पंजाब और दिल्ली में देखी हुई है हम चशमदीर गवा हैं उसके आज जैसा के बोला गया 23 साल हो गए 36 गड कुछ नहीं बदला गरीब अपने बच्चे को अच्छे स्कूल में पढ़ा नहीं सकता सरकारी स्कूल में वो शिक्षा नहीं है जो उसको अफसर बना दे गरीब अपने बच्चे को अपने बुज़ुर्ग को इलाज नहीं करवा सकता प्राइवेट हॉस्पिटल में पैसे नहीं है और सरकारी में इलाज नहीं है डॉक्टर नहीं है दुवाईया नहीं है मशीने नहीं तो भाई साब ये कितनी देर तक चलेगा ये ज्यादा देर तक नहीं चलेगा आज हम आए हैं आपके पास दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल जी जैसा के बोला ग हमारी सरकार हैं दस हमारे MP हैं लोकसवा में और राजसवा में पांच हमारे ML गुजरात में हैं दो हमारे गोव में ML हैं और नैशनल पार्टी इतनी तेजी से उबरने वाली पार्टी कभी नहीं इतिहास में बनी थी भारत में इसमें कोई rocket sense नहीं है हमारे पास पैसे नहीं है हमारे पास इनकी तरह हम धर्म का नाम इस्तेमान नहीं करते हम जाती की बात नहीं करते हमारे पास लोग हैं 140 करूर लोग तो आपको मैं कहने आया हूँ इनके जुमलों में मता न ये बड़े बड़े जुमले सुनाते हैं जुमले वो पंद्रा लाख वाला भी जुमला निकला पंद्रा लाख आ गया किसी के खाते में पंजाम में भी नहीं आया भाई साथ नहीं आएगा नहीं आएगा मैंने पार्लिमेंट में जब मैं MP था तब मैंने बोला था मैंने का जी पंद्रा लाग की रकम लिखने से पहले स्याही सूख जाती है काले धन के बारे में सोचता हूँ तो कलम रुक जाती है हर बात ही जुमला निकली अब तो ये भी शक है क्या चाहे बनानी आती है हर बात ही जूट है भाई साब हर बात जूट है तो इनके जुमलों में मता ना जब वोड देने जाओगे तो एक चीज मेरी आज बात ध्यान से याद रख लेना मशीन को देखोगे उसमें बटन बटन के सामने चुनाव चिन वो बटन ना तो किसी हाथ पंजे का है वो बटन ना किसी कमल के फूल का है वो बटन ना किसी हाथी का है वो बटन ना किसी सीड़ी का या किसी दाती थोड़े का है वो बटन ना ही किसी जाडू का है असल में वो बटन आपकी और आपके बच्चों की किस्मत का बटन है अगर तो सही बटन दबा दोगे किस्मत चमक जाएगी अगर वो ही काम करोगे जो पहले करते आ रहे हो फिर तो हैं ही वो दोनों हैं बारी बारी लूट रहे हैं हमका क्या करें और हमारा बटन तीसरे नमबर पर है लेकिन आना पहले नमबर पर है ये याद रख लेना ये याद रख लेना के तीसरे नमबर का बटन है और जब रिजल्ट आएगा आना पहले नमबर पर है ये जाडू सफाई करता है इस जाडू से पहले हम सिरफ मकान जा दुकान की सफाई करते थे अब अर्विन केजरिवाल जी की गवाई में इस जाडू से पूरा हिंदुस्तान साफ किया जाएगा इसलिए जो डरते हैं कि अर्विन केजरिवाल जी चुनाब में जहां भी जाते हैं देश में बहां बीजेपी का सूपड़ा साफ हो जाता है तो उन्होंने कहा इनको रोको इनको रोको परचार में जाने से तो कहरें एडी को सम्मन भेजो गिर्फतार कर लो पकड़ लो केजरिवाल को ये पूरे देश में न फैल जाए इनको ये पता नहीं है कि हम वो पत्ते नहीं जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंदियों को कह दो अपनी उकात में रहें गिर्फतार कर लेंगे ये जेल की धंकी दे रहें है दो हमारे तीन नेता हमारे गिर्फतार कर लिए नो ने हमारे नेताओं को गिर्फतार कर लोगे अर्विन केजरिवाल के शरीर को तो गिर्फतार कर लोगे उसकी सोच को कैसे गिर्फतार करोगे जो पूरे देश में फैल चुकी है हो गया 37,000 से जादा नौक्रियां सरकारी नौक्रियां अपने हातों से दे के मैं आपके सामने खड़ा हूं 37,000 कोई पटबारी कोई सब इंस्पेक्टर कोई SDO कोई टीचर हर गाउं में दस-दस ग्यारा ग्यारा नौक्रियां मिल चुकी हैं हर गाउं में जहां एक भी नौक्रिय नी मिलती थी भाई सब नियत साफ हो तो सब कुछ हो जाता है जंगल दिया, जल दिया, नतिया दी सिर्फ सची नियत वाले नेता नहीं दिये बस पंजाम में 90 परसेंट घरों को बिजली का बिल जीरो आता है जी जीरो बिल आता है दिली में भी जीरो बिल आता है यहां भी आगए हम गरंटिया हैं हमारी अब तो मोदी जी भी गरंटी बोलने लगे है ना जब बीजेपी के लिए बजने लगी खत्रे की घंटियां तब मोदी को याद आई केजरिवाल की गरंटियां इनकी गरंटियां नकली है भाई साब असली गरंटी इतर है वस यह कह दे ना डबल इंजन चाहिए अरे इंजन एक ही अच्छा होता है अगर इंजन में जान चाहिए 36 गर को डबल इंजन की नहीं नए इंजन की जरूरत है और नया इंजन यह केजरिवाल मॉडल इंजन पहुंच चुका है फराटे से दौड़ता है पलूशन भी नहीं है और दिल्ली की गाड़ी पड़ड़ी पे बहुत स्पीड से डौड़ रही है पंजाब की गाड़ी पड़ड़ी पे चड़ गई है अब 36 गरवालों आपकी बारी है अब तो मैं पेड़ देख रहा था सामने पेड़ा है ये पेड़ भी साल में एक बार पत्ते बदल लेते हैं अपने पत्ते नए पत्ते ले आते हैं आप तो बदल के देखिए एक बार बटन तो बदल के देखिए एक मौका हम कह रहे हैं उसके बाद फिर आप मौका देते चले जाएंगे क्योंकि हम एक बार कहते हैं कि एक बार मौका दे के देख लो अगली बार अगर ये हम अच्छे ना निकले तो हमें फैंक देना बाहर निकाल देना लेकिन एक तो मौका दो इसलिए आपके पास आए हैं कि इनके जुमलों में मताना मैं देख रहा था ये कवर्दा का छोटा सा बाजार है लेकिन पूरा हिंदोस्तान बसता है गुर्दवारा साब आए और राजबूत समाज का भवन आया ये पंजाबियों के यहां बिजनस हैं काम है बिलासपुर में राइपुर में सारा देश बसता है ऐसी दिल्ली में है दिल्ली में पूरे देश के लोग बसते है दिल्ली देश का दिल है और मोदी जी दिल के ही दुश्मन बने बटे हैं कि दिल रोक देना है दिल नहीं रुकेगा दिल नहीं रुकेगा तो मैं आपको ये कहना चाहता हूँ देखो ये इलेक्षन के पास आके न आखरी दो महिने में एक लॉली बॉप देते हैं इनको ये लगता है चंता साड़े चार साल पौने पांस साल भूल जाती है आखरी के तीन चर्म इने याद रहते हैं चलो जी सिलंडर दो सो रुपे सस्ता अरे महेंगा कितना किय था ये तो बता दो हम कहते हैं सस्ता कर दिया ये वह वाली बात है एक घर में ये जाद रखनक ये बात एक घर में बेटी की शादी थी अच्छा घर था जिमिदार थे पैसे वाले तो उन्हें अपनी बेटी के लिए समान कठा किया सोने के जेवर, चांदी के जेवर, टीवी, विस्यार और पूरा बेड़, पूरा समान कठा कर लिया बेटी को, समान देना है, शादी है, आज रात को समान था घर पे, कल बरात आने वाली थी, आज रात को डाकुओं को पता चल गया, कि इस घर में माल है, वो ट्रक लेके आए और ट्रक घर के अंदर, बैक करके खड़ा कर दिया, लड़की के परवार को, एक कमरे में बंद करके बाहर से कुंडी लगा दी, पूरा समान ट्रक में भर लिया, चलने से पहले डाकों के सरदार ने कहा, लड़की का परवार कौन से कमरे में है, वो बोले जी इस कमरे में है खोलो खोला अंदर जाके डाकों के सदार ने कहा किस लड़की की शादी है वो बिचारी डरती डरती उठी जी मेरी शादी है डाकों ने अपनी जेब में हाथ डाला सौर पै का नोट देकर बेटा जे शागर रखले मेरी तरफ से आपका जीवन मंगल में हूँ अगले दिन काम करते हैं आपके साथ सारे चार साल लूटते हैं और आखरी में साआर रपर दूसटर रपर का शगन्दे देते हैं और हम खोश हो जाते हैं ये काम नहीं करना है तो जाड़ू चलेगी न दोनों हाथ उपर उठाके दो नारे इनकलाव इनकलाव जय जवान इनकलाव भारत मता की बोले सोने हाल बहुत भन्यवाद बहुत अपने आध दर्मान सब्कार दिया बहुत भन्यवाद नमस्कार दोस्तों BCR News में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका होश्ट हैं दोस्ता जेश शास्त्री उम्मीद है आपको ये हमारे वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप इसको शेर कीजिए और लाइक कीजिए और साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए जी हा ऐसे ही नए वीडियो के साथ फिर आपके साथ हाजिर होंगे तब तक के लिए आपसे आलविदा लेते हैं भारत माता की चैवंदे मातरम जाहिन दोस्तों